फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे भरवा टमाटर, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और झटपट बन जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की रेसिपी। भरवा टमाटर बनाने के लिए सबसे पहले हम स्टफिंग तैयार कर लेते हैं अपनी, जो कि हम टमाटर में फिल करेंगे अंदर। तो इसके लिए हमने यहाँ पे तेल गरम कर लिया है। इसमें हमने डाल दिया है एक छोटी चम्मच राई और एक छोटी चम्मच जीरा, साथ में करी पत्ता हमने डाल दिया है। इससे बहुत ही यूनिक और बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। यहाँ पे कुछ हरी मिर्चें हमने ले ली है, दो तीन काट करके इनको भी हमने डाल दिया है और इसको भी अच्छे से भून लेंगे। इन सारी चीज़ों को डालने के बाद हम इसमें डालेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा, जो कि हमने बारीक काट करके लिया है। इसे ग्रेटर से ग्रेट भी कर सकते हैं। इसके बाद इसमें हम डालेंगे प्याज। तो पहले इन चीज़ों को थोड़ा सा भून लेते हैं। जैसे इनका कलर थोड़ा सा चेंज होने लगेगा, हम यहाँ पे एक प्याज डाल देंगे, जो कि हमने छोटे टुकड़ों में काट करके लिया है। तो बस थोड़ी देर के लिए हमें प्याज को भी भून लेना है, ताकि प्याज का भी कच्चापन चला जाए और थोड़ा सा सुनहरा कलर आ जाए। तभी प्याज हमारे अच्छे लगते हैं। किसी भी चीज़ में अगर हम डालते हैं प्याज तो थोड़ा सा गोल्डन ज़रूर कर लें। तो ये देखिए प्याज हमारी अच्छी हो गई है। अब यहाँ पे हमने दो से तीन बड़े साइज़ के आलूओं को इस तरीके से तोड़ करके लिया है। इसको हमने उबाल लिया है और उबाल कर छीलने के बाद इसको मैश करके लिया है। बहुत छोटे टुकड़ों में मैश करने की ज़रूरत नहीं होती है। और इसमें अभी मैं नमक डाल दूँगी, साथ में डालूँगी एक छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, ताकि थोड़ा तीखा रहे। एक छोटी चम्मच डाल दूँगी गरम मसाले का पाउडर। इसको बढ़िया तरीके से मिला लेंगे। तो ये रही हमारी आलू की स्टफिंग, जो कि हम फिल करेंगे अपने टमाटर में। इसकी जगह आप चटनी वाली स्टफिंग जो होती है वो भी फिल कर सकते हैं, या फिर आप कलौंजी की जो स्टफिंग होती है वो भी फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने आज बनाया है आलू स्टफिंग के साथ, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं। तो अभी हमारी स्टफिंग रेडी हो गई है। हमने ले लिया यहाँ पे टमाटर, यहाँ पाँच से छः टमाटर हमने लिया है। तो इस तरीके का टमाटर होना चाहिए, बहुत ज़्यादा नरम टमाटर नहीं होने चाहिए, यानी कि बहुत गले हुए टमाटर नहीं होने चाहिए। तो इन टमाटरों को यहाँ पे हमें ऊपर के साइड से कट करना है। तो मैं ऊपर के साइड से यहाँ पे कट करती हूँ, बिल्कुल इस तरीके से। तो बहुत पतला सा कट निकालना है हमें। यहाँ पे जो भी हमने ऊपर का डंठल होता है उसको निकाला है, तो इस तरीके से निकालें। और ये जो बीच का पार्ट होता है ना, गूदे का पार्ट, इसको भी हमें निकाल देना है। तो इसको हम इस तरीके से पहले चाकू से बहुत ही आराम से करेंगे और चाकू को बहुत अंदर तक नहीं डाल के काटेंगे, नहीं तो टमाटर भी हमारे कट हो जाएंगे। तो ये देखिए हमने कट कर लिया। इस तरीके का एक चम्मच ले लें और इससे बहुत ही आसानी से आपके सारे टमाटर अच्छे से साफ़ हो जाएंगे, यानी कि जो अंदर का गूदा है वो निकल जाएगा। तो ये देखिए बहुत ही आसानी से हो जाएगा। इस तरीके से चम्मच दो से तीन बार घुमाइए और ये देखिए अंदर का पूरा पल्प यानी कि पूरा गूदा ना वो अच्छे से बाहर निकल जाता है। और इसको भी अच्छे से साफ़ कर लेंगे जो अंदर इसके भरा हुआ है अभी थोड़ा थोड़ा सा। तो ये देखिए एक टमाटर हमने अच्छे से साफ़ करके ले लिया है।
बिल्कुल इस तरीके से खाली कर लिया है, ऐसे ही हमें यहाँ पे चाहिए। एक मैं और आपको करके दिखा देती हूँ। ये बहुत आसान होता है टमाटर को इस तरीके से साफ़ करना। तो इसी तरीके का टमाटर होगा तभी हमारी फीलिंग जो है वो अच्छे से अंदर आएगी और तभी फिर अच्छा टेस्ट आएगा। तो बिल्कुल इसी तरीके से मैं एक और करके दिखाती हूँ आपको। ये देखो टमाटर का हमने ये वाला पार्ट निकाल दिया है और इसको भी थोड़े थोड़े से कट कर लेंगे। बिल्कुल इस तरीके से थोड़े थोड़े से कट करने के बाद फिर हम इसी तरीके से चम्मच की हेल्प से इसका जो अंदर का भाग है यानी कि अंदर का गूदा जो है उसको हम निकाल देंगे। ये देखिए बस इसको इस तरीके से हाथ से घुमाना है और ये पूरा टमाटर आपका अच्छे से क्लीन हो जाता है। तो इसी तरीके से हमें सबको साफ़ करके ले लेना है। ये देखिए हमारे सभी टमाटर साफ़ हो गए हैं। इसको हम फेंकेंगे नहीं, इसको हम सब्जी बनाने में, दाल बनाने में या पराठा वगैरह बनाते हैं तो आप उसमें यूज कर सकते हैं। तो इसको मैं साइड में रख लेती हूँ। अब हम इसमें ना स्टफिंग अपनी डालेंगे जो कि हमने आलू वाली स्टफिंग ले रखी है। तो यहाँ पे मैं आलू स्टफिंग ले लेती हूँ और सभी टमाटरों में फिल कर लेती हूँ। तो बिल्कुल इसी तरीके से टमाटरों में हमें आलू की स्टफिंग फिल करना है। तो नीचे से बिल्कुल इस तरीके से डाल देंगे और इसको दबा दबा कर अच्छे से भर देंगे, तभी आलू का अच्छा टेस्ट आएगा। इस तरीके से आलू बनाते हैं ना तो जो हम आलू दम आलू बनाते हैं, आलू बोंडा बनाते हैं, बिल्कुल उस तरीके का टेस्ट आता है इस सब्जी में। इस सब्जी में आप गरम मसाले की जगह पाव भाजी का मसाला भी यूज कर सकते हैं, वो भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो ये देखिए एक टमाटर को हमने अच्छे से भर लिया है, अच्छा फिल हो गया है, एकदम भरा भरा टमाटर लग रहा है, तभी हमारी सब्जी बहुत टेस्टी लगेगी। तो इसी तरीके से बाकी सारे टमाटरों को भी हमें लेना है और सबको अच्छे से फिल कर लेना है। तो बस इस तरीके से हमने यहाँ पे सभी टमाटरों को फिल करके ले लिया है। ये देखिए सभी को हमने अच्छे से भर लिया है। और अब हम इसको थोड़ा सा फ्राई करेंगे, बहुत ही इसको सेलो फ्राई करना है क्योंकि टमाटर बहुत सॉफ्ट होते हैं तो ये बहुत जल्दी पक जाते हैं। तो यहाँ पे हमने कढ़ाई लिया है और इसी कढ़ाई में मैंने डाल दिया है दो चम्मच तेल। बहुत तेल नहीं डालना है, दो चम्मच डालना है। और इसमें फिर हम डाल देंगे अपने सभी टमाटरों को जो हमने फिल करके रखा है। तो इन टमाटरों को डालने के बाद इसको थोड़ी देर हमें इसी तरीके से रहने देना है। तो बस इसको रख दें आराम से, पहले नीचे के साइड से रखें, नहीं तो ये आपकी जो आलू की स्टफिंग है ना वो बाहर निकलने लगती है, क्योंकि जब जैसे जैसे हमारे टमाटर सॉफ्ट होते हैं वैसे वैसे ये जगह को जो है कवर नहीं कर पाते हैं, जैसे कि टमाटर में जो फिल किया हमने फिलिंग वो बाहर निकलने लगती है। तो इसके लिए पहले हम नीचे के साइड से इसको सेकते हैं। तो नीचे के साइड ये थोड़ा सा सेक जाए ना तो हम इसको टर्न करते हुए बाकी सारे साइड में पका लेंगे। तो ये देखिए मैं एक बार पलट ले रही हूँ। इस तरीके से पलटते हुए हमें सभी साइड में अच्छे से पका लेना है।
तो बढ़िया तरीके से इस तरीके से पका लेना है। इसको पकने में ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन मिनट का समय लगता है। गैस की फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे और इसको बीच में चलाते जाएंगे तो हमारे टमाटर बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए टमाटर अच्छे हमारे सॉफ्ट लग रहे हैं। जो एक दो साइड से थोड़ा सा बचे हुए हैं उनको मैं और सॉफ्ट कर लेती हूँ। उसके बाद फिर हम इसको बाहर निकाल लेंगे। तो इन दिनों जब कोई सब्ज़ी आपको समझ ना आए तो ये सब्ज़ी एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। टमाटर बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। इसी स्टेज तक हमें इन्हें सॉफ्ट करना है। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट कर देंगे तो ये तरी में जाकर, ग्रेवी में जाकर ख़राब हो जाएंगे। तो बचे हुए तेल में हमने डाल दिया है जीरा एक छोटी चम्मच और इसमें मैं डाल दूँगी अदरक, लहसुन और प्याज का पेस्ट। तो इन पेस्ट को डालने के बाद हमें इसे अच्छे से चला लेना है, यानी कि भून लेना है। इसको अच्छे से भून लेना है, तभी इसका स्वाद अच्छा आएगा। आप यहाँ तेल में डाल सकते हैं कुछ सूखे खड़े मसाले, यहाँ पे मैंने नहीं डाला है, आप अगर डालना चाहें तो डाल सकते हैं। आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाल दूंगी और आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल दूंगी, एक छोटी चम्मच डाल दूंगी गरम मसाला पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डाल दूंगी। ध्यान रखना है आपको नमक डालते टाइम, क्योंकि हमने स्टफिंग में भी नमक डाला है, इसलिए यहाँ पे नमक बहुत ही अच्छे से डालना है, बहुत ही सावधानी से डालना है। तो बस मसाले को मैं अच्छे से मिला लेना है और अच्छे से भून लेना है। तो बस मसाले अच्छे से भुन जाएं। आप इस स्टेज पे चाहें तो जो टमाटर का पल्प निकला हुआ था उसको भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे नहीं यूज किया है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा टमाटर सा हो जाता है, बहुत ज़्यादा खट्टा हो जाता है, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे टमाटर का यूज नहीं किया है। थोड़ा सा पानी डाल देंगे, एक से डेढ़ कप। तो यहाँ पे मैंने एक कप पानी डाल दिया है। थोड़ा सा पानी की ज़रूरत और है तो यहाँ पे मैंने आधा कप पानी और डाल दिया है। इसके साथ में हम डालेंगे यहाँ पे एक चम्मच भुना हुआ बेसन। तो अगर आपको ग्रेवी गाढ़ी करनी है तो आप एक चम्मच भुना हुआ बेसन ज़रूर डालिएगा और इसको अच्छे से चला देंगे भुना हुआ बेसन डाल करके, तभी अच्छे से ग्रेवी में पक जाएगा। और यहाँ पे बेसन का टेस्ट बिल्कुल नहीं आएगा, बस आपकी ग्रेवी गाढ़ी होगी क्योंकि हमने बेसन को यहाँ पर भून के लिया है। तो अगर आप इसमें टमाटर और प्याज दोनों यूज कर रहे हैं तो आपको ग्रेवी गाढ़ी करने की ज़रूरत नहीं है, ये ऐसे ही अच्छे से गाढ़े हो जाएंगे। तो ये देखिए दो से तीन मिनट के लिए हमने इसको ढक कर रख दिया था और अभी ये अच्छे से पक गई है ग्रेवी हमारी। तो इसमें हम डाल देंगे हरा धनिया कटा हुआ और एक बार अच्छे से चला लेंगे। गैस को यहाँ पे हमने ऑफ करके रख दिया है। अब इस स्टेज पर हम डाल देंगे इसमें अपने टमाटर। तो यहाँ पे सभी टमाटरों को हम इसी तरीके से डाल देते हैं। ग्रेवी हमारी अच्छी पक गई है, टमाटर भी हमारे अच्छे पके और सॉफ्ट हैं, तो इन्हें बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। एक मिनट के लिए गैस को ऑन कर देंगे और बस इसे ढककर रख देंगे। तो हमारी ये स्टफिंग वाली टमाटर की रेसिपी बनकर तैयार है। उम्मीद करते हैं आप सभी को पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।